हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं हाजिर हूँ फिर से एक बार नई वीडियो के साथ। आप देख रहे हैं Varsha goat farm YouTube channel. साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है कि एक सक्सेसफुल गोट फार्मर होने के लिए सबसे जो ज़रूरी चीज़ है वो ये है कि आपकी जो बकरियां हैं वो समय पे क्रॉस हो और सक्सेसफुल क्रॉस हो। और अगर ऐसा नहीं हो रहा है, आपने सब कुछ सब सिस्टम से किया हुआ है, खाना, Diworming, मिनरल मिक्सचर, और फिर भी ऐसा नहीं हो रहा है, आपको परेशानी हो रही है, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। मैं एक बहुत ही जानदार नुस्खा लेके आया हूँ जिससे आपका ये समस्या हल होगा और हंड्रेड परसेंट होगा। तो चलिए हम वीडियो के आगे बढ़ते हैं और देखते हैं ये नुस्खा क्या है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन का ऑल वाला नोटिफिकेशन पे प्रेस करें ताकि हमारा वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम आज ये जो नुस्खा आपको बताने वाले हैं उसके लिए आपको चार चीज़ों की ज़रूरत है। सबसे पहले हम लेंगे 25 ग्राम besan और दूसरा है वो है 25 ग्राम सरसों का तेल यानी मस्टर्ड ऑयल, और दूसरा है तीसरा है सॉरी 10 ग्राम dhania powder, जी 10 ग्राम dhania powder, और चौथा है 10 ग्राम हल्दी। इन चारों को हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से, और मिक्स करने के बाद हम अपनी बकरी को खाने में मिला के दे सकते हैं या फिर छोटी-छोटी गोलियां बना के दे सकते हैं। और इसे देना कब है और कितना देना है ये सबसे ज़रूरी है। तो इसे देना है जैसे बकरी आपकी क्रॉस हुई है आज सुबह, तो शाम से इसको दें और दिन में दो टाइम देना है, सुबह और शाम, और लगातार पाँच दिन देना है। और ये देने से पहले आपको जानकारी होना ज़रूरी है और ध्यान भी रखना है कि कहीं आपकी बकरी को एसिडिटी का प्रॉब्लम तो नहीं है, अगर ऐसा है तो आप एक टाइम गैप कर सकते हैं। पहला खुराक देने के बाद आपको पता चल जाएगा। अगर पहला खुराक दे खुराक देने के बाद आपकी बकरी ठीक ठाक खा रही है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो फिर आप इसे कंटिन्यू एक दिन का दो टाइम करके पाँच दिन आप इसे खिलाएं। ये सक्सेसफुल नुस्खा है, आप इसे ट्राई करें। और ध्यान रहे कि हमने ये जो चीज़ें बताई है, 25 ग्राम besan, 25 ग्राम सरसों का तेल, 10 ग्राम dhania powder, 10 ग्राम हल्दी, ये एक टाइम का है, ये एक टाइम का खुराक है। और आपको पाँच दिन में ऐसा दस खुराक बनाना है, एक सुबह का, एक शाम का। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो आप कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं कि आपको वीडियो कैसा लगा, और आप इसे बेझिझक ट्राई करिए, इसमें कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है और आपका जो परेशानी है वो हल होगा इंशाअल्लाह हंड्रेड परसेंट। तो फिर मिलते हैं हम एक नई वीडियो में नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
They say you're only young once, young once, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for, we live for, we live for.